इस बात को सुन करके कितने स्टूडेंट्स के मन में कितना खुशी हो रहा होगा और मन में ही लड्डू फूट रहा होगा कि अरे है क्या बात है कि मतलब 30% हम लोग का SYLLABUS कम हो गया है, मतलब कि अब हम लोग को 30% नहीं पढ़ना पड़ेगा, मतलब 30% SYLLABUS Cut जाएगा। तो बहुत ही अंदर से खुशी हो रहा होगा, अंतर आत्मा उसका बोल रहा होगा कि वाह क्या बात है, 30% तो अब हम लोग को नहीं पढ़ना है। मान लेते हैं आप लोग ट्वेल्थ में ही है, मान लेते हैं आपका INTEGRATION Cut हो गया, ऐसा तो होगा नहीं, लेकिन मान लेते हैं INTEGRATION Cut कर गया, ठीक है। तो मान लेते हैं वो क्या आप लोग को लगता है कि अब INTEGRATION हमको नहीं पढ़ना है, INTEGRATION एकदम छोड़ देना है? ऐसा कभी भी नहीं होगा, ठीक है। आप लोग को सारा सब्जेक्ट, मान लेते हैं आपका बोर्ड, बोर्ड आपका INTEGRATION हटा दे, मान लेते हैं आपका बोर्ड डिफरेंशिएशन हटा दे, मान लेते हैं, ठीक है, मान लेते हैं आपको ये जो भी है कोई एक चैप्टर वेक्टर है, वेक्टर हटा दिया, या कोई भी एक चैप्टर या दो चैप्टर चार चैप्टर को हटा दे, लेकिन बोर्ड तो आपके साथ मतलब कोई गेम नहीं खेलेगा, ठीक है, जो बोलेगा वही करेगा, ठीक है। मान लेते हैं कि डिफरेंशिएशन Cut हो गया, ठीक है, मान लेते हैं, ठीक है, लेकिन क्या आपके साथ बोर्ड तो बोल दिया कि बोर्ड हाँ बोल रहा है, बोर्ड आपका बोल रहा है कि ये कट तो कट कर देगा, उस उससे आपका बोर्ड में नहीं आएगा, ठीक है। इस चैप्टर से आपको बोर्ड में नहीं देखने को क्वेश्चन मिलेगा क्योंकि वो वादा किया है, ठीक है। लेकिन क्या आपको डिफरेंशिएशन जो बोर्ड हटा दिया, क्या आपको उससे जिंदगी भर के लिए छुटकारा मिल जाएगा? ऐसा कभी भी नहीं होगा। आपको आगे बढ़ने के लिए, आपको कभी भी कोई भी एग्जाम में फेस करने के लिए वो आपको कभी नहीं बोलेगा कि कोरोना वायरस था बाबू इसलिए ये चैप्टर को हटा दिया गया है, हम भी नहीं पूछेंगे कभी ज़िंदगी में, ऐसा कभी भी नहीं होगा, याद रखना ये बात, ठीक है। इसलिए आपको सारा चीज़ पढ़ने का ज़रूरत पड़ेगा, सारा चीज़ पढ़ना पड़ेगा। ये इतना खुश मत हो आप लोग कि हाँ 30% कट यानी कि हमको कुछ नहीं पढ़ना पड़ेगा। मेरा सिर्फ ये video बनाने का मोटिव ये है कि आपको डीमोटिवेट नहीं करके हम आपको मोटिवेट करें कि आपको सारा चीज़ पढ़ना है, ठीक। अगर आपको सक्सेस करना है, आपको कामयाब होना है, तो आपको हर चैप्टर को लेके साथ में चलना पड़ेगा, क्योंकि आप लोग जानते होंगे कि सारे चीज़ का, सारे चैप्टर का एक दूसरे से लिंक है, ठीक है, एक दूसरे से लिंक है। जैसे आप लोग अभी तो छुटकारा मिल जाएगा, लेकिन कोई भी एग्जाम में अगर आप जाते हैं तो वहां पे आपको छुटकारा नहीं मिलने वाला है। वहां तो एग्जाम में आ जाएगा कि INTEGRATION बताओ, साइन का INTEGRATION क्या होगा, तो अब बंदा माइंड से सोचेगा अब साइन का INTEGRATION बोर्ड तो हटा दिया था, हम लोग तो पढ़े नहीं, ठीक है, तो क्या वहां आप, आपका ये चलेगा कि हाँ चलो यहाँ पे भी, यहाँ पे क्यों पूछ दिया, यहाँ तो अन्याय हो रहा है? ऐसा कुछ भी नहीं है मेरे भाई। यहाँ पे आपको स्मार्ट बनना पड़ेगा, ठीक है, यहाँ पे आपको सारा चीज़ पढ़ना पड़ेगा, चाहे आप कैसे भी पढ़ें, क्योंकि अगर आपको लाइफ में आगे बढ़ना है तो आपको सारा चीज़ पढ़ना पड़ेगा। ऐसा इतना भी खुश नहीं होना कि चलो 30% कट हो गया है तो हमको नहीं पढ़ना पड़ेगा, लेकिन हमको ऐसा नहीं लगता है एकदम INTEGRATION साफ हो जाएगा, डिफ्रेंशिएशन साफ हो जाएगा, ऐसा भी नहीं होने वाला है।
लेकिन हम आपको सिर्फ एक ही आपको सलाह देंगे कि आपको सारा चीज़ पढ़ना है। अगर ज़िंदगी में कुछ आगे करना है, कुछ बनना है, कुछ करना है तो सारा चीज़ पढ़ना है, ठीक है। सारे एक दूसरे से लिंक है, ठीक है। जैसे अगर आप लोग जानते होंगे कि अगर मान लेते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक आप लोग नहीं पढ़े, ठीक है, तो कितना इंपॉर्टेंट है ट्रिग्नोमेट्रिक ट्वेल्व के लिए आप लोग को पता होगा, ठीक है। तो ये सारा चीज़ बात हुआ कि आप लोग को मेन है कि सारा एक दूसरे से लिंक है। अगर एक चैप्टर अगर आप स्किप कर रहे हैं, समझिए कि आप पूरा ट्वेल्व को या जो क्लास में आप लोग हैं एक चैप्टर को भी आप क्या करते हैं, स्किप करते हैं या स्किप करता है बोर्ड, तो आपको सारा एकदम बेस जो है एकदम आपको हिला देगा, ठीक है, क्योंकि सारा एक दूसरे से लिंक है, ऐसा भी नहीं है, ठीक है, एक दूसरे से लिंक रहेगा। मान लेते हैं आप लोग को इंटीग्रेशन हटा दिया तो आपको इंटीग्रेशन और कोई चैप्टर में मिल जाएगा, ठीक है। ऐसा तो नहीं कि इंटीग्रेशन सिर्फ इंटीग्रेशन में ही पढ़ना है, ऐसा कभी नहीं होगा, आपको फिजिक्स में भी पढ़ना है इंटीग्रेशन। सबको पता है कि बहुत ही बुरा हो रहा है इस वक्त, मतलब लॉकडाउन की वजह से, जब से कोविड नाइन्टीन आया है तब से मतलब स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बड़ा बैड न्यूज़ है, ठीक है, कि मतलब पढ़ाई बहुत ही कमज़ोर होता जा रहा है, ठीक है, अधिकतर स्टूडेंट्स का। अंत में सिर्फ आप लोग को हम यही बोलना चाहेंगे कि देखिए आप लोग कैसे भी हो, नेट से या कहीं से भी आप लोग खुद से सेल्फ स्टडी करो, ठीक है। घर पे बैठने से कोई नहीं, आपको कोई कुछ नहीं देने वाला है लाइफ में। देखिए लाइफ में आपको आगे बढ़ने के लिए आपको कोई भी कुछ नहीं कहेगा। आप लोग घर पे आप लोग एक साल बिता देंगे, अगर आप लोग ट्वेल्व में हैं या कोई भी एग्जाम देने वाले हैं तो आप लोग एक साल वेस्ट मत करो, ठीक है। अभी से जब जागो तब सवेरा, खुद से मेहनत करो, जहां तक होगा हम आप लोग को हेल्प कर रहे हैं, हेल्प करेंगे भी। कोई परेशानी हो तो आप लोग मेरे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं, आप हमसे पूछ सकते हैं कि सर हमको ये क्वेश्चन नहीं ब-, बन रहा है या कुछ भी, हमको जब टाइम मिलेगा तो आपको रिप्लाई ज़रूर कर देंगे। और हम इस चैनल पे तो आप लोग को वीडियो ज़रूर डालते ही रहेंगे। तो आप लोग को क्या करना है, सिर्फ आप लोग को ये करना है कि पढ़ना है, ठीक है। पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। खुद से सेल्फ स्टडी एकदम करते रहो कि हाँ हमको सेल्फ स्टडी करना है तो करना है, ठीक है, क्योंकि आपको अभी कोई कोचिंग स्कूल नहीं खुलने की वजह से लोग घर पे मत बैठो, टाइम पास नहीं करना, ठीक है। टाइम पास करने से कुछ नहीं होने वाला है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। हम आपको यही बोलेंगे कि आप लोग को क्या करना है, आपको कोई भी च-, कोई भी चैप्टर मतलब हट जाए बोर्ड में, लेकिन सारा काम देने वाला है। यहाँ तो हट जाएगा लेकिन सब जगह आपको जरूर मिल जाएगा। इसलिए आप लोग को बोलेंगे कोई भी चैप्टर स्किप नहीं करना है, सारा चैप्टर को आपको पढ़ना है लाइन बाय लाइन और बेहतर तरीके से पढ़ना है। अगर आगे ज़िंदगी में कुछ करना है तो पढ़ाई के एजुकेशनल क्षेत्र में आपको कुछ करना है तो आपको, आपको सारा चीज़ पढ़ना पड़ेगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही। जो भी डाउट हो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आप लोग को कभी भी इस तरह का वीडियो मिस ना हो। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर कर देना यार, क्योंकि एक वीडियो को बनाने में बहुत ही मेहनत लगता है, ठीक है। लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलना। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।